दोस्तों, आज हम लोग भाग देना सीखेंगे दशमलव संख्याओं का, दशमलव हटाना सीखेंगे और दशमलव लगाना भी सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ये वाली जो इक्वेशन है point sixty four upon point two को हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों को दशमलव हटाने पड़ेंगे। किस तरीके से हटाए जाते हैं देखिए, अगर ऊपर का दशमलव हटाना है तो अंक को हम लोग गिनेंगे एक और दो, तो दो अंक हो गए तो यानी कि नीचे दो जीरो बढ़ेंगे। अगर नीचे का दशमलव हटाना है तो ऊपर जीरो बढ़ेंगी, एक अंक के बाद दशमलव लगाए तो एक जीरो बढ़ेगी। बस इतना आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सिक्सटी फोर लिख देंगे, ठीक है, और नीचे लिख देंगे टू। इसे हम लोग थोड़ा सा और लाइन बढ़ा देते हैं। ये जो दशमलव नीचे वाला हटाएंगे, ठीक है, यहाँ पर हम लोग एक जीरो बढ़ाएंगे तो किस तरीके से हो जाएगा, दस लिख देंगे, ठीक है ना। एक जीरो बढ़ गई, द एक का कोई मतलब नहीं है, अगर हम लोग एक जीरो यहाँ पे भी बढ़ा देते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं थी, लेकिन आपको ज़्यादा सॉल्व करना पड़ता अगर हम लोग इसी में ही डायरेक्ट हम लोग जीरो बढ़ाते थे तो। इसीलिए हम लोगों ने क्या किया, एक के बाद जीरो रख दी। नीचे क्या करेंगे, दो अंकों के बाद है यानी कि दो जीरो एक दो, इसे हम लोग सॉल्व कर लेंगे। जीरो से जीरो चला गया, इससे हम लोग सॉल्व करेंगे दो तीन छः, दो दूनी चार, ठीक है, कितना आ गया थ्री टू अपॉन टेन, ये वाला जो टेन है वो, ठीक है। नीचे एक जीरो है, अगर नीचे का जीरो हटाना है तो ऊपर एक दशमलव ज़रूर आएगा, चाहे आप सीधे सीधे भाग भी दे सकते हैं या फिर इसे छोटा करके भाग दे दीजिए, तब भी वो उतना ही आएगा। तो क्या करेंगे, नीचे का हम लोग जीरो हटाएंगे तो एक अंक के बाद यानी कि इधर से राइट साइड से इकाई अंक से दशमलव लगाएंगे, कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट टू, ठीक है, यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। अब हम लोग दूसरा सवाल देख लेते हैं, मान लेते हैं कोई भी इक्वेशन ले लेते हैं, मान लेते हैं कोई भी, जैसे पॉइंट एक जीरो जीरो बटे करेंगे पॉइंट फिफ्टी, ठीक है। ऊपर क्या है, तीन अंकों के बाद दशमलव है, नीचे दो अंकों के बाद दशमलव है, तो लिखेंगे दशमलव को हटा देंगे, ठीक है, और नीचे लिखेंगे फिफ्टी। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई लगा देते हैं, नीचे कितने अंकों के बाद था, दो के बाद, तो ऊपर हम लोग जीरो बढ़ाएंगे दो, ठीक है। यहाँ पर तीन अंक है तो यहाँ पर हम लोग तीन अंक लिख देंगे, यानी कि हज़ार से हम लोग क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। अब हम लोगों को बिल्कुल सॉल्व करना है किस तरीके से, देखिए तीन जीरो से ये तीन जीरो हम लोगों ने हटा दी, एक जीरो से ये वाली एक जीरो हटा दी, ठीक है। अब हम लोगों को बस बिल्कुल सरल हो गया। ऊपर कितना है, सिर्फ एक बचा, नीचे कितना बचा, पाँच बचा। आपका आंसर बिल्कुल यही आ गया। आपको अगर और सॉल्व करना है तो भाग दे दीजिए इसमें, ठीक है, तो पॉइंट टू आपका आंसर हो जाएगा। ये भी सही है और ये भी सही है। तो इस तरीके से हम लोग सॉल्व करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, समझ में आया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।